हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल तो एक बार फिर से हाजीर हो गई हूं मैं आप लोगों के समक्ष एक नियू वीडियो के साथ तो फ्रेंड्स देखिए हम लोग कहीं जा रहे हैं और बता देती हूं आपको और हम लोग अपने गाउं जा रहे हैं तो ये रास्ते का व्यू है और जहां पर सीटी में हमारा मकान है वहां से अपने गाउं जाने के लिए हमको अपने वैकल से कम से कम वन आवर की जरनी तै करने पड़ती है तो ये हाईवे रोड है और इसी रोड से हम लोग जा रहे हैं और देखिए बाहर जो है ना धूप बहुत तेज है और मतलब एक्तम जलाने वाली धूप है ये और ये देखिए आम के बगीचे हैं और ऐसे गाउं में तो हर्याली मिल जाती देखने के लिए देखिए हर्याली ही हर्याली है और खेत जो है देखिए सब मतलब हल से खुदाई होके जोद के मतलब छोड़ दिये गए हैं गेव यह देखिये गाउं का जो है न मतल्ब व्यू सामने आपकी है और हम लोग अब आ पहुचने वाले तो देखिये यह यह बकरी सब है और नों फोच घथ नहीं हैं लगभग और यह नहीं जो हैं आ लेगे जो हैस आ यह हमारी ही घर की बहस है और चाचाची लोग रहते है तो अल्रेडी मैंने इसे पहले अपनी वीडियो जो आप लोगों के साथ शेयर की हुई है गाउं की उसमें पूरी फैमिली जो है हमारी उससे मैंने आपको मिलवाया है और तो बस एक छोटा सा व्यू मतलब लेकर आई हो मैं गाउं का और रास्ते में जाते वक्त इनकी हस्ब और यह लोगobyघजव मैं आयतें हम तो को मेर में बैठेके कई तो थोड़ा सासा के सामने मैं यहां पे रख ऱ यहां पर तो यहां पर नदा के फूल जो थे उनकी खेती होती है और मतलब यह उप्यों का घर हमारा जो इसका मैं उसके बारी शेयर की उह मैं दीए हो रह ज़ पूरी गेंदे की फूलो की खेती हुई है यहां पे और वो जो सामने आपको दिख रहा है वो स्कूल है यहां का प्राइमरी स्कूल और आप देख सकते खेतों में हर्याली कितनी देखने को मिल रही बहुत अच्छा लग रहा है वीडियो देखे मैं एक्चॉल में तो नहीं वीडियो जो है वो गाओं की यही तक है और बहुत लंबी वीडियो में नहीं बना पाई हूँ और आई होप आप लोगों ने वीडियो के साथ इंज्वाइ किया होगा और देखे फूलो की खेती आपको दिखा रही हूँ इसके बाद फ्रेंड्स यह देखे यह जो वीडि झाल सी यू